Hello friends, welcome to nature is life. Friends, कल हम आपसे विंटर प्लांट शॉपिंग शेयर किए थे, जिसमें हम ये पेंजी प्लांट लेकर आए हैं। तो आज हम इसी प्लांट की रिपोर्टिंग करेंगे, साथ ही आपको पेंजी की केयर टिप्स भी शेयर करेंगे। तो सबसे पहले इसकी रिपोर्टिंग के लिए पॉट ले लेते हैं। तो ये जो पॉट है ये लगभग चार इंच का पॉट है, क्योंकि पेंजी को बहुत ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। और इसमें हमने ड्रेनेज के लिए अच्छे से होल भी बना लिए हैं। और अब इन ड्रेनेज होल को हम किसी भी पतले से कपड़े से, जैसे ये हम नेट का कपड़ा ले रहे हैं, तो हम इस नेट के कपड़े से कवर कर देंगे ताकि पानी आसानी से बाहर निकल जाए, पॉट में होल्ड ना रहे। तो आप इसके लिए चौड़ा पॉट ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा गहरा पॉट ना लें। अब हम इसकी पॉटिंग मिक्स तैयार कर लेते हैं। तो ये पॉटिंग मिक्स की बात करें तो हमारे यहाँ की जो सॉइल है वो क्ले सॉइल होती है, तो इसमें हमने थर्टी परसेंट जो है रिवर सैंड मिलाई है। और देखिए इस सॉइल को हम ऐसे बांध रहे हैं, ये हल्की सी मॉइस्ट सॉइल है, बांध रहे हैं तो इसका ऐसा लड्डू जैसे नहीं बनता, ये ऐसे बिखर जा रही है। तो हमें ऐसी पोरस सॉइल तैयार करनी होती है। तो यदि आपके यहाँ सैंडी सॉइल है तो आप रिवर सैंड का परसेंटेज कम भी कर सकते हैं। कुल मिला के हमें पोरस सॉइल तैयार करनी है। अब कंपोस्ट की बात करें तो सॉइल को फर्टाइल बनाने के लिए आप इसमें लगभग thirty percent cow manure add कर सकते हैं। काउ मैन्योर ना हो तो आप इसकी जगह वर्मी कंपोस्ट भी ऐड कर सकते हैं। अभी मेरे पास कोई कंपोस्ट नहीं है तो मैंने इस पर कोई भी कंपोस्ट ऐड नहीं किया है। अब हम इस नर्सरी बैग में से प्लांट को बाहर निकालेंगे तो बस हल्का हल्का सा इसे प्रेस करना है, दोनों फिंगर को प्लांट के बीच में फंसाना है और पीछे से आप ऐसे खींचेंगे हल्का सा तो ये पूरा रूट बॉल सहित बाहर आ जाता है। तो ये देखिए, और ये जो प्लांट जिस सॉइल में लग के आया है ना, ये काफ़ी पोरस सॉइल है, क्योंकि शायद इन्होंने बहुत अच्छे से कंपोस्ट ऐड किया है। नहीं तो हम नर्सरी से जो प्लांट लाते हैं उसकी सॉइल बहुत ज़्यादा क्ले सॉइल होती है, काफ़ी हार्ड सॉइल होती है। तो हम इसे ना भी रिमूव करें तो चलेगा, लेकिन ये इसमें सैंड ऐड नहीं करते हैं तो ये मॉइस्चर को ज़्यादा टाइम तक होल्ड करके रखेंगी, इसलिए मैं इसकी कुछ सॉइल को हटाऊंगी। तो मैं अभी पॉट में मैंने सॉइल फिल कर लिया, अब इसे रख के देख ले रहे हैं। इसकी हाइट कुछ ज़्यादा हो रही है तो मैं नीचे से इसकी सॉइल जो है उसको कुछ हटा दूंगी। लेकिन आप बिगनर हैं, आपको रिपोर्टिंग का आइडिया नहीं है, तो आप प्लांट की रूट को ज़्यादा डिस्टर्ब ना करें, आप इन्हें सीधा भी लगा सकते हैं। पर हम शाम के समय रिपोर्टिंग कर रहे हैं तो अभी टेम्परेचर भी ज़्यादा हाई नहीं रहता है, तो प्लांट अच्छे से लग जाएगा। तो मैं इसकी काफ़ी सारी रूट को ओपन कर ली हूँ, अब इसे हम बीच में रख देंगे।
तो इस तरीके से मैं इसे बीच में रख के इसके चारों तरफ़ जो है सॉइल मिक्सचर को अच्छे से फिल कर लूँगी। तो रिपोर्टिंग आप इवनिंग टाइम में ही करें तो प्लांट बहुत अच्छे से लग जाता है, क्योंकि रात भर की ठंडक में ये अपनी रूट को सॉइल में थोड़ा सा स्टेबल कर लेता है। सॉइल को हमें थोड़ा सा प्रेस करके ही भरना है, क्योंकि जब हम इसमें पानी डालते हैं ना और अच्छे से दबा के ना भरो तो यहाँ पे फिर गड्ढा बन जाता है और प्लांट की रूट बाहर की तरफ़ निकलने लगती है। इसलिए सॉइल को थोड़ा सा प्रेस करके ही भरना है। और रिपोर्टिंग के बाद प्लांट को तीन चार दिन आप सीडी प्लेस पे ही रखें जब तक कि ये रूट पे जम ना जाए। तो ये मैंने अच्छे से इसे सॉइल मिक्सचर से फिल कर लिया और जो ये फ्लावर है ये स्पैंड हो गया है तो इसे हमें यहाँ से रिमूव कर देना है। और देखिए इस पर ये न्यू बर्ड्स है और यहाँ पे भी देखिए ये न्यू बर्ड्स बन रही है। ये देखिए इनमें अभी न्यू न्यू बर्ड्स भी बन रही है। तो कुछ ही दिन में ये प्लांट अच्छा बूसी हो जाएगा, लेकिन अभी 15 डेज़ इस प्लांट की ग्रोथ आपको रुकी हुई दिखेगी, क्योंकि प्लांट को अपनी रूट को सॉइल में जमाने में लगभग 15 डेज़ का टाइम लग जाता है। और देखिए ये वाला फ्लावर भी स्पैंड हो गया था, मैंने इसे भी कट कर दिया है। लगभग 15 डेज़ तक प्लांट की जो ग्रोथ है वो रुकी सी रहती है, क्योंकि प्लांट अपनी सारी एनर्जी पहले रूट को सॉइल में सेट करने में लगा देता है। जब रूट अच्छे से सॉइल में सेट हो जाती है, उसके बाद वो अपनी सारी एनर्जी जो है वो प्लांट की ग्रोथ में और फ्लावरिंग में लगाता है। तो फिर कुछ ही दिन बाद देखेंगे कि ये प्लांट जो है वो बहुत अच्छी ग्रोथ ले लेता है। अब वाटरिंग की बात करें तो आप इस प्लांट में जब भी वाटरिंग करें तो सॉइल को चेक करके ही रखें। इसकी सॉइल एकदम ड्राई भी नहीं होनी चाहिए और एकदम सॉगी भी नहीं होना चाहिए, मतलब इसकी सॉइल में हल्का सा मॉइस्चर बना रहना चाहिए। यदि आप इसकी सॉइल को एकदम ड्राई रख देंगे तो इसके फूल बहुत जल्दी मुरझा जाते हैं और बहुत ज़्यादा सॉगी रखेंगे तो फिर इनमें रूट रॉट होने लगता है। तो आप वाटरिंग सॉइल चेक करने के बाद ही करें और प्लांट को फुल सन में ही रखना है, क्योंकि इन्हें जितनी अच्छी सनलाइट मिलेगी ये उतनी अच्छी फ्लावरिंग करेंगे। तो इन्हें दिन भर की धूप मिल सके ऐसी जगह में प्लांट को शिफ्ट करिए। और फर्टिलाइज़र की बात करें तो हमने इसे अभी रिपोर्ट किया है, तो वन वीक तक आप इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र अलग से ऐड ना करें।
वन वीक बाद हम इसे हर सात आठ दिन में मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं या फिर आप वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के दे सकते हैं या आप किचन वेस्ट का भी लिक्विड फर्टिलाइज़र इन्हें दे सकते हैं, क्योंकि ये जितने भी विंटर प्लांट है, इन्हें कम टाइम में ज़्यादा फ्लावरिंग करनी होती है तो इन्हें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है। आप इन प्लांट को हर दो से तीन दिन में सावरिंग करा दीजिए। तो प्लांट की लीव्स पे जो भी डस्ट वगैरह रहता है वो साफ़ हो जाता है, जिससे इनकी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस बहुत अच्छे से होती है और प्लांट अच्छा हेल्दी ग्रो होता है और साथ ही इससे इनमें इंसेक्ट वगैरह भी आकर नहीं लगते हैं और हमारा प्लांट ख़राब होने से बच जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी pancey plant की केयर टिप्स पे एक छोटी सी वीडियो। I hope आप लोगों को पसंद आई हो। पसंद आई हो तो मेरे चैनल पे बने रहिए, इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।